करवा चौत पती और पत्नी के बीच के प्रेम को दर्शाने वाला बेहद निस्ठापून वर श्रद्धा भाव से उपवास रखने का त्योहार है। यह मानेता चली आ रही है कि पती वरता सत्ती सावित्री ने यम्राज से अपने पती के प्राण वापस मांगने की प्रार्थना की। मगर यम्राज ने उसकी बात नहीं मानी। इस पर सावित्री अन्मे जल त्याक कर अपने पती के मरत सरीर के पास पैट कर विलाप करने लगी काफी समय तक सवित्री के हट को देख कर यमराज ने सत्यवान के प्राण लोटा दिये और तभी से आज के दिन कार्तिक चतुर्थी को सुहागिन महलाएं अखंड सौभाग्य वो पती की लंबी आयू के लिए करवा चौत का निर्जला वरत रखती हैं नौकरी पेशे से जुड़ी वरती महलाओं के लिए अच्छी बात तो यह है कि आज रविवार यानि अवकाश है और उन्हें कहीं नहीं जाना है लेकिन वहीं दूसरी कुछ विभाग ऐसे हैं जहां आज के दिन भी फर्ज और कर्तवी को निभाते हुए महलाएं अपना पत्नी धर्म भी निभा रही हैं कुछ तो अपने पती से दूर हैं और वीडियो कॉल पर ही पती को देख कर अपना वरत पूरा करेंगी महिला पुलिस और महिला नर्स निर्जला वरत रखते हुए पूरा दिन अपने करतव या अपनी ड्यूटी के लिए समर्पित हैं एक और महिला पुलिस प्रशासन में अपनी सेवाइं दे रही हैं, वहीं दूसरी और नर्स, कोविट और डेंगू से अपने शहर की रक्षा में ततपर हैं और इसे अपना फर्ज बता रही है। आईए उनसे ही सुनते हैं कि जब उनसे हमारी टीम ने इस बारे में बात की तो उनका क्या कहना था। चुटी ले सकते थे लेकिन अभी ज़रूरत है हॉस्पीटल में हम लोगों की जागा हो रही है क्योंकि हमावारी फैली हुए और डेंगो की वज़े से हॉस्पीटल में चारो तरफ अपना तफरी है। और स्टाफ की अगर हम ही लोग छुटी होके बैठ जाएंगे तो जो पेशन्ट आ रहे हुने कौन देखेगा, उनको कौन टीप्रेंट सही से देगा, उनकी देखवाल नहीं होगी तो और जाने परेशन है। दोनों ही खुशी है, देखो करवाजगत का दिन भी हमारा ही है, और डूटी भी हमारी ही है, दोनों का करतब हमें निमाना बहुत पच्छी है।